स्ट्राइकलैंड में गेम खत्म होने के कुछ ही मिनट बचे हैं और स्कोर अब भी बराबरी पर है।
और ये लिक्विडो की गोल करने की एक और कोशिश,
और वो भी बड़ी तेजी से अठारह मील प्रति घंटा।
पर अगर कोई है जो उसे टक्कर दे सकता है
तो वो है टाइगर। उन्नीस मील प्रति घंटा, लिक्विडो का बीस मील प्रति घंटा, टाइगर का इक्कीस। लिक्विडो की एक शातिर चाल,
पर रेफरी ने खेल जारी रखा है।
लगता है तुम्हें एक नए लकी चार्म की जरूरत है दोस्त।
टाइगर के गिर जाने से अब लिक्विडो को कोई नहीं पकड़ सकता। गोल!
विजिटर टीम का दूसरा गोल।
और ये आया लिक्विडो का सिग्नेचर शट अप सेलिब्रेशन।
तुमने देखा उसने क्या किया था?
हाँ, उस लिक्विडो ने फाउल किया था टाइगर।
अगले गेम में उसे दिखाऊंगा।
तुम उसका बैंड बजा दोगे।
ओह प्लीज, अगर तुम्हें लगता है कि तुम मुझे हरा पाओगे फ्लोटिंग स्टेडियम में तो तुम गलत हो। मैं अपने यहाँ इससे तेज होता हूँ।
हम्म, बहुत ज्यादा तेल, बहुत ज्यादा सॉस और बहुत ज्यादा खाना। मैं चाहता हूं अगले गेम में वो सब चुस्त और फुर्तीले हों।
मैं हूं जाक कुस्तो। मेरा काम है खाना बनाना, पर लोगों से डाइटिंग करवाना बिल्कुल नहीं।
सॉरी जाक, गेम की तैयारी में मुझे कोई भी कसर नहीं छोड़नी है। मैंने सही कहा ना बॉयज?
ये तो कमाल है कोच। आ, हम यहाँ अंदर क्या कर रहे हैं?
प्रोफेसर?
ओह, वेल, ये मुमकिन है। हाइड्रा सुपर league की सबसे तेज टीम इसलिए है क्योंकि उनके पास है ब्रह्मांड का सबसे विशाल कुदरती प्रतिरोध प्रशिक्षण उपकरण।
प्रोफेसर, क्या आप ये आम इंसान की भाषा में समझा सकते हैं? और साथ ही मेरे लिए भी please।
Hydra under water training करते हैं।
सही कहा ब्लॉक। पानी हवा से हजार गुना गाढ़ा होता है। उसमें ट्रेनिंग करने से जमीन पर खेलना ऐसा लगेगा जैसे तुम हवा में दौड़ रहे हो।
ठीक है, देखते हैं अंडर वाटर ट्रेनिंग से जमीन पर तुम्हारी तेजी बढ़ी है या नहीं।
सबसे पहले टाइगर।
हाँ, बच के रहना लिक्विडो।
टाइगर, तुम पिछले गेम में चौबीस मील प्रति घंटा गए थे, देखते हैं अब उससे ज्यादा कर पाते हो या नहीं।
ठीक है कोच।
तेईस, छब्बीस।
बहुत बढ़िया।
क्या बात है डूड,
बढ़िया।
और तुम जितना ज्यादा पानी में ट्रेनिंग करोगे उतनी ज्यादा तेज होगे। हम तीन दिन बाद फ्लोटिंग स्टेडियम के लिए निकलेंगे।
आ, वापस टैंक में जाए?
हाँ, वापस टैंक में जाओ।
शेफ स्कूल में सात साल, फाइव स्टार होटल में नौ साल और छह अवार्ड्स इसके लिए?
ये है क्या?
मैं इसे कहता हूं चावले खास, उबली हुई सब्जियां और चावल तुम्हारे चेहरे के शेप में।
कम ऑन कोच, हम एक हफ्ते से अंडर वाटर ट्रेनिंग कर रहे हैं।
क्या हमें थोड़ा असली खाना नहीं मिल सकता?
अगर तुम चुस्त और फुर्तीले नहीं बने तो तुम्हारी सारी ट्रेनिंग बेकार हो जाएगी।
हाँ कोच, हम भूखे रहेंगे और आप खाते रहेंगे। क्यों ना एक सौदा करें, अगर हमने हाइड्रा को हराया तो हमारे लिए यहाँ एक शानदार दावत होगी वापस घर जाते हुए।
तो क्या आपको मंजूर है कोच?
हाँ ठीक है।
फिर से हारने के लिए तैयार हो?
इतना अकड़ो मत बच्चों।
हाँ, हम सब भी अंडर वाटर ट्रेनिंग करके आए हैं।
अच्छा, क्या तुमने बाथ टब में प्रैक्टिस की? हम तो गेम शुरू होने से पहले समंदर में ट्रेनिंग करते हैं, इसलिए तो हम यहाँ पर ज्यादा तेज होते हैं।
टाइगर अट्ठाईस मील तक गया है।
हाँ, ये सच है, वो किसी भी वक्त और किसी भी जगह तुम्हें हरा देगा डूड।
ऐसा क्या? क्यों ना अभी हो जाए समंदर के तले में।
हाँ? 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 क्या है? मुझे ये ठीक नहीं लग रहा दोस्तों।
अगले लेवल की अंडर वाटर ट्रेनिंग,
लिक्विडो को उसकी जगह दिखाने का मौका।
कम ऑन दोस्त।
हाँ, ठीक है।
कॉम्पैक्ट ब्रीदिंग एपरेटस, हवा कभी खत्म नहीं होती। कम्युनिकेशन डिवाइस तुम्हारे मास्क के अंदर, पानी में बात करने के लिए। वेट बेल्ट, ये तुम्हें वापस सतह पर जाने से रोकेगा। काफी अच्छा। <laughs> गेम शुरू। लगता है तुमने सच में काफी प्रैक्टिस की है।
और कोई चारा भी नहीं था, आखिर तुम्हें हराना जो है।
कुछ दिख रहा है?
वो बहुत नीचे है डूड, काश हम उन्हें देख पाते।
अब अपना कमाल दिखाओ। हाँ? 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 हम्म, ये तो सच में तेज है।
तो अब क्या कहते हो लिक्विडो? हाँ लिक्विडो? हाँ?
मैच के दिन मिलते हैं दोस्त,
नहीं रुको लिक्विडो, मैं इस बेल्ट को कैसे निकालूं?
मेरे लकी चार्म से।
आ, टाइगर, हाँ?
तुम तो भारी हो गए हो दोस्त।
इस चीज को निकालते कैसे हैं?
नहीं निकाल सकते, ये लिक्विडो की चाल थी। इसकी सिर्फ एक चाबी है और वो उसके पास है।
हाँ, बदमाश कहीं का।
आ, मैंने उसकी बात क्यों मानी? हमें कोच को बताना होगा।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
उन्हें परेशान करने की जरूरत नहीं है डूड, हम खुद ही चाबी ढूंढ निकालेंगे।
मुझे नहीं लगता।
कम ऑन, हम कर लेंगे।
हाँ ठीक है।
तुम सब सुपर league में खेलते हो राइट? तो लो, कम तेल वाला, कम मसाले वाला और बेहद कम स्वाद वाला गर्मा गर्म सुपर खाना।
हाँ, राजमा।
हाँ राजमा।
हाइड्रा को हराने के लिए यह करना पड़ेगा बॉयज।
कुछ मिला?
हाँ, वो चाबी कहीं नहीं मिली।
ना ही लिक्विडो।
हम्म, टाइगर,
जैक, तो हमारे जीत के खाने की तैयारियां कैसी चल रही हैं?
वो होगा मेरी जिंदगी का सबसे बेहतरीन और लाजवाब खाना, ऐसा जैसे तुम सबने अपनी जिंदगी में कभी नहीं खाया होगा।
सच्ची? तो आप क्या बनाने वाले हैं?
आ, चिकन रोल कैसे रहेंगे जैक?
क्या बात है।
इससे अच्छा तो मैं डाइट फूड ही बनाऊं।
बेकार, खराब कुर्सी।
ओ, कितनी कमजोर कुर्सी है ना।
मुझे पता है यहाँ क्या हो रहा है। टाइगर, तुम डाइट के हिसाब से खाना नहीं खा रहे हो, है ना?
पकड़े गए टाइगर।
सीधे रास्ते पर आ जाओ टाइगर, कल का गेम पूरा तुम्हारे भरोसे ही है।
बाल बाल बचे।
तुमने कहा था तुम मुझे इस बला से आजाद कराओगे, अब कुछ करो। रुको, हमें कोच को बताना होगा।
ओह नो,
ये गलत हुआ।
आ, तुम्हें तो ऐसा लग रहा होगा जैसे पूरी दुनिया का वजन तुम्हारे कमर पर है।
ये दुनिया का वजन नहीं है, हाइड्रा का वजन है। क्या तुम सुनते नहीं हो?
हाँ, सॉरी दोस्तों, मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है। मैं इस गेम के लिए तैयार था और अब मैं बेकार हो गया। हाँ।
कोच, हम ये मामला ठीक करने के लिए कुछ भी करेंगे।
सही कहा। अब तुम दोनों फील्ड पर सबसे मुश्किल काम करोगे। टाइगर का काम, लिक्विडो को तुम रोकोगे। टाइगर, तुम खेल नहीं रहे हो, इसका मतलब यह नहीं है कि तुम पूरी तरह से इस गेम में ध्यान ना दो।
जानता हूं कोच।
आ, पहले डाइट वाला खाना और अब अब ये चिकन रोल। मुझे तो शर्म आ रही है।
सुनिए मिस्टर शेफ,
कुछ खाने को मिलेगा?
हा, मैं जाक कुस्तो हूं। मैं मामूली लोगों को खाना नहीं खिलाता।
आह, कम ऑन डूड, गेम शुरू होने वाला है और हम उसका मजा भूखे पेट नहीं लेना चाहते।
हाँ, हम कुछ भी खा लेंगे।
हम्म, तो तैयार हो जाओ अपनी जिंदगी की सबसे बढ़िया दावत के लिए।
फ्लोटिंग स्टेडियम में मैच का दिन आ गया।
अरे वाह, मजा आ गया ब्रेंडा। टाइगर वर्सेस लिक्विडो, दो चीतों का मुकाबला। <laughs>
आ, मुझे ऐसा नहीं लगता मैक।
आ, आखिर कोच सोच क्या रहे हैं? उन्होंने अपने सबसे तेज खिलाड़ी को नहीं भेजा, पर पर क्यों?
और गेम शुरू।
क्या सुपर स्ट्राइकर्स टाइगर के बिना लिक्विडो को रोक पाएंगे?
शेख ने फौरन लिक्विडो को घेर लिया, पर बिना स्पीड ट्रैकर के भी दिख रहा है कि उसकी रफ्तार काफी नहीं है।
शुरुआत है ब्रेंडा, शुरुआत।
अब शॉ लिक्विडो के पीछे है। कोच हाइड्रा को एक भी मौका नहीं दे रहे। लिक्विडो गोल करने वाला है,
पर आखिरी पल में शॉ ने गोल रोक दिया। सुपर स्ट्राइकर्स ने शुरुआत तो अच्छी की है। शेख और शॉ लिक्विडो को खेलने ही नहीं दे रहे हैं।
न जाने मैं ये नब्बे मिनट तक कर पाऊंगा या नहीं।
शायद हमें ना करना पड़े। मेरा साथ देते जाओ।
पेश है तुम्हारे लिए बेशकीमती खाना।
आ, आपके पास चिकन रोल नहीं है?
तुमने तो ये कहा था कि तुम कुछ भी खा लोगे।
हाँ, पर ये एक फ़ुटबॉल मैच है मिस्टर, इसमें तो चिकन रोल होना ही चाहिए।
ये चिकन रोल सुपर स्ट्राइकर्स के लिए हैं। अगर मैं इन्हें तुम्हें दे दूंगा तो वो क्या खाएंगे? <laughs> दो चिकन रोल्स अभी लेकर आता हूं।
हम खेल के आखिरी पड़ाव में आ पहुंचे हैं और अब भी टाइगर खेलने नहीं आया है।
वाह लिक्विडो, तुम बहुत तेज हो।
ये सब जानते हैं,
पर अफसोस तुम्हें ये साबित करने का मौका नहीं मिलेगा। टाइगर ने तुम्हें तुम्हारे अंडर वाटर फील्ड पर हरा दिया था।
आ, हेलो, मैंने वो अंडर वाटर गेम खुद हारा था।
ये तो कहने की बात है डूड।
असली गेम में तो मैं टाइगर को धूल चटा दूं।
ऐसा क्या? साबित करो।
<laughs> समझा। तुम्हें लगता है मैं तुम्हें चाबी दे दूंगा? अच्छी कोशिश थी, पर यह गेम दिखावे के लिए नहीं है,
हाँ?
पॉइंट्स के लिए है।
और लिक्विडो बॉल को तेजी से लेकर आगे निकला।
आखिरकार सुपा स्ट्राइकर्स की टू ऑन वन स्ट्रेटजी नाकामयाब हो ही गई।
और ये लो आया लिक्विडो का शर्ट अप सेलिब्रेशन।
आ, या नहीं?
हाँ? ओ, मैं ये बेल्ट कैसे निकालूं?
मेरे लकी चार्म से।
हाँ? कोच, लिक्विडो का सिग्नेचर सेलिब्रेशन उसने वो नहीं किया।
तो सच्ची?
मुझे खेलने भेजिए और मैं पता लगा लूंगा।
क्या तुम लिक्विडो के करीब भी पहुंच पाओगे उस बेल्ट के साथ?
मुझे बस एक मौके की जरूरत है।
<laughs> ढेर सारे चिकन रोल्स तुम सभी के लिए।
मैं खाना चाहता हूँ, मुझे दो, मुझे
मुझे दो, हाँ, thanks mister, जाना होगा, कुछ खास हो रहा है।
चलो, मुझे गंदे खाने से छुटकारा मिल गया। अपने दोस्तों को बताना, ठीक है?
Super striker substitution. आह, आखिरकार।
टाइगर कितना धीमा है।
एक मौका।
वाह, टाइगर पूरी कोशिश कर रहा है पर बात बन नहीं रही है।
<laughs> लगता है आज साबित हो ही गया कि तुम्हारा चार्म लकी नहीं है बच्चों।
मेरी छोड़ो, पहले जरा अपने लकी चार्म की फिक्र करो।
हाँ? क्या? हाँ?
हाँ, क्या टाइगर ने पहनी थी एक वेट बेल्ट?
पर इसका मतलब है
तुम्हें लगता है अंडर वाटर ट्रेनिंग तुम्हें तेज बनाती है? अब देखो कमाल वेट बेल्ट ट्रेनिंग का।
लिक्विडो ने शूट किया।
गोली वो रोक नहीं पाएगा।
क्या? मेरे ख्याल से पासा पलट गया है।
हम्म। चलो भी यार, तुमने तो कहा था कि तुम टाइगर को हरा सकते हो।
टाइगर की स्पीड उनतीस मील प्रति घंटा।
पर लिक्विडो अब भी उसके पीछे है मैक।
नहीं, नहीं।
सुपर स्ट्राइकर्स का विनर बन गया है सुपर सोनिक।
अब स्पीड है तीस मील प्रति घंटा।
बेहतरीन गोल टाइगर की ओर से।
लग रहा है जैसे गोल्स की बारिश हो रही है।
हे लिक्विडो, देखा, मेरा लकी चार्म हमेशा काम करता है।
हे, तुम्हें लगता है अगर मैं इस पेंडेंट को चूमूं तो मैं भी लकी हो जाऊंगा?
बहुत अच्छे टाइगर, तुम्हारा प्लान काम कर गया।
तो अब चलो चलते हैं जीत का जश्न मनाने, खाकर चिकन रोल्स।
क्या बात है!
आओ और खाओ मेरे चिकन रोल्स, दुनिया के बेहतरीन चिकन रोल्स।
हे, वो तो हमारी जीत का खाना था ना।
इसे कहते हैं फास्ट फूड। जॉक, ये सब क्या हो रहा है?
मैं बस लोगों को वो दे रहा हूँ जो उन्हें चाहिए, और उन्हें चाहिए चिकन रोल्स।
पर अब हम सब क्या खाएंगे?
आखिरकार एक फाइव स्टार शाही दावत सुपर league किंग्स के लिए। जी भर के खाओ सुपर स्ट्राइकर्स।
आ, वो क्या है?
क्या बात है, क्योंकि हम में मैं सबसे शाही हूँ, इस खाने का मैं जी भर के मजा लूंगा।
घोंघे और मछली के अंडों का।
um, कोच, शेख, टाइगर और शॉ कहाँ हैं?
तुम्हें लगता है आज के कारनामे के बाद मैं उन्हें इस दावत में शामिल होने देता?
ओ बेचारे, ये मिस करेंगे। वो क्या बात है टाइगर।
आ, पर कैसे? ये तो कितने फास्ट बिक गए थे।
पर मुझसे फास्ट नहीं दोस्त।
<laughs>